वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते सा संगत जी आज तु हाटे नाल गुरु सहब देख चमत का आर्दी गाल करांगे शायद उस उपर तु हानु यकीना होवे अपने चैनल दे सब्सक्राइब मतलब अपना परिवार हुन सवा लाख पार कर गया है उसले तु हाटा सब्दा दिल तो तन बात कर दे हां संगत जी वीडियो नू लाइक ते कमेंटां दे विच वाहे गुरु लिखके अपनी हाजली जुरूर लगवाना जी तो हाटे नाल हुन सची कथा सांजी कर लें दे हां आज जी एहे कटना है एक अजेहे गुर सिख दी जिस दा एक हंकारी होई व्यक्ती दुवारा बेस्ती किती गई उस्तों बात जो होया उस हंकारी होई व्यक्ती दी जिन्दगी दे विच ओहो सुन के तुसी हैरान हो जाओगे एहे कटना उत्राखन दे रैन वाले एक अमेर शाहू कार व्यक्ती दी है पेंड़ दा सब्तों मेर आदमी होन दे कारन उसनु अपने आपते बहुत हंकार सी पेंड़ दे विच उस दी बहुत चाल दी सी क्योंकि उसनु लगदा सी कि ओहो अपने पैसे दे दम ते कुझ वी कर सकता है ओहो अपने खेतां चे काम करन वाले मजदूरां दे नाल बहुत बुरा विवार करदा सी इक बार पेंड़ दे बहार एक सांत कुटिया बना के रैन लगे ओहो सांत गुरु दे नाम दे विच लेन रहन दे सी अते ओहो अपना ज्यादा समा वाही गुरु सचे पा कर दे सी बहुत लोग ओना दे दर्शन करन लेई आउंदे सी अते कई लोग तां ओना तो आशिरवाद वी लेंदे सी ओहो सांत महापूर्श पिंड़ विच जाके किसी इक कारदे विच ही परशादा शक्या करदे सी ओना नु जोवी खान दे ले मिलदा ओहो वाही गुरु सचे पाशे जी दा नाम लेके खालें दे सान इक दिन पेंड़ दे विच शाहर करदे करदे ओहो सांत उस व्यक्ति दे खेतां दे कोड़ दी जा रहा सी तां उन्ना ने देख्या कि ओहो व्यक्ति मजदूर नू बहुत बुरी तरां कुट रहा सी ओहो मजदूर दे वार वा पर मावी मंगन ते वी ऊघ व्यक्ति उसनों कुटदधा जा रहा सी इसनों गाणां भी दे रहा सी उस सांत महापूर्शा तो एहे साब देख्या नहीं गया सांत महापुर्ष उस व्यक्ति दे कोल गे उस मजदूर नो कुटन दी उस व्यक्ति तो वजा पुछन लगे ओह व्यक्ति गुसे दे विच सी अते हो सांत महापुर्ष नो कैन लगे कि बाबा एह साधा आपसी मामला है तुँ जाके अपना काम कर उस व्यक्ति दे एहे कोडे बोल सुनके सांत महापूर्ष शांत रहे क्यूंकि ओहो बोत शांत सुबा देसी संता ने उस व्यक्ति नों मुस्कराउंदे होई केहा की बेटा तु तन दोलत दा एना हनकार ना कार इनसान अपने नाल कुझवी नहीं लेके जानदा एहे साब इत्थे ही रह जानदा है संता दियां इहे गला सुनके ओहो व्यक्ति पाड़क गया की बापा हे मजदूर तेरी तरा फ्रीद खान दे आदी हो गईने तु भी बिना कोई काम किते सारा दिन बास कुमदा रहनदा है अते बिना काम किते रोटी खानदा है तेनु एहे साब पाचदा केमे है तेनु शर्म नहीं आउंदी ओहो सांत महा पूर्ष इस गलतों भी शांत रहे पर उना ने कहा कि देन वालाता ओहो परमात्मा है असी सारे उस दा ही दित्ता होया खान दे हाँ ओहो साबनु दिन दा है अते सारे आदी सुन दा है अते एहे कह के सांत महा पूर्ष उत्थों चलेगे उस राद नू पिंडदे विच इननी तेज तुफान आया कि उस व्यक्ती दी सारी फसल बरवाद हो गई अते आस्मानी बिजली डिगन दे कारन उस दे कारदा काफी नुकसान हो गया पर हैरानी दी गालता एह सी की इस तुफान दा नुकसान सिर्फ उस व्यक्ती दे खेतां चाहते उस दे कारदे विच ही होया पर उस नू समझ आ गया सी की इह सब कुझ क्यों होया पर जदों ता कहो सांत महापूर्शां दे कूटिया ते पोंचिया ता उस नू पता लगया कि सांत महापूर्शता उसे शाम नुही इस पिंड़नु छाट के चले गये सी हुन उस व्यक्ती दे कोल पे शतावेतों इलावा होर कुझ भी नहीं इस तरह दी वीडियो देखन दे लेई साड़े चैनल नू सब्सक्राइब कर लवो कमेंटा दे विच वाहे गुरु लिख के अपनी हाजरी जरूर लगवाओ नमी वीडियो लेके जल्दी ही आमांगे ओदों ताक दे लेई वाहे गुरु जी का खालसा वाहे गुरु जी की फते